चलिए राजकोट का सीधे रुख कर लेते हैं। राजीव, सबसे पहले आपके पास आते हुए, राजीव वहां पर आप खड़े हैं जहां ये निर्णायक जगह है पहले चरण की, और ये पहला चरण तय कर देगा दूसरे चरण की भी तस्वीर। राजीव, पहली तस्वीर।
देखिए विपनेश, पहली बात तो यह है कि ये ठीक है कि मुझे राजकोट पहुंचना था, लेकिन मैं रात में अहमदाबाद था और उसकी दूरी अभी मैं पूरी नहीं कर पाया हूँ, एक डेढ़ घंटे लगेंगे। अभी मैं सुरेंद्र नगर जिले में हूँ जहाँ पर भी चुनाव है और ये इलाका भी उसी जगह आता है जहाँ नवासी सीटों का चुनाव है। पहली बात तो ये। दूसरी बात ये कि राजकोट, जामनगर, जूनागढ़, द्वारिका, सोमनाथ, सुरेंद्र नगर, अमरेली, ये जो जिले हैं, आ, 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 इसको सौराष्ट्र के जिलों में माना जाता है और इन जिलों में जहां पर हमारे साथी भूपेंद्र हैं वहां भी, तो इन इलाकों में खास करके जिनका मैंने नाम लिया उस इलाकों में 2017 के चुनाव में Congress पार्टी ने और खास करके पाटीदारों ने भारतीय जनता पार्टी को बहुत परेशान किया था। और इधर की सीटों के अगर आ, कई सीटें, कई एक आध दो जिले तो ऐसे हैं जहां भारतीय जनता पार्टी का खाता भी नहीं खुला था। तो ये इस बार भारतीय जनता पार्टी ने पिछले बार की भरपाई के लिए बहुत कोशिश की है, जबकि Congress पार्टी ने अपने उस जमीन को और उर्वरक बनाने के लिए आ, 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 जो जातिगत समीकरण इस इलाके का है उस हिसाब से टिकटों का बंटवारा किया है। लेकिन आ, आम आदमी पार्टी ने पीछे अगर आप देखें सोमनाथ जिले का जो शासन का इलाका है, गिर जंगल जहां पर है, गिर फॉरेस्ट, उस इलाके में जो स्थानीय चुनाव में आम आदमी पार्टी को वोट मिले थे, या इधर सौराष्ट्र के कुछ जगहों पर आम आदमी पार्टी ने पीछे दिनों जितना जितनी कोशिश की है और ज़मीन पर उतर करके जितना प्रचार किया है, इसलिए निगाहें पहले चरण की इन पाँच सात आठ जिलों पर बहुत ज़्यादा लगी हुई हैं कि इन पर आ, आ, क्या रुझान मतदाताओं का रहता है। चूंकि गुजरात के लोग आपको पता है कि बहुत जल्दबाजी में रहते नहीं हैं, आठ बजे से मतदान है और दोपहर में बारह बजे से लेके तीन चार बजे तक फिर वो एक बार गुजरात के सौराष्ट्र इलाके में दो बार सुबह होती है, एक बार तो जब सब जगह होती है और दूसरी बार वो बारह बजे के आसपास सारा काम धाम बंद करके लंच करके वो सो जाते हैं और आपको मार्केट भी बंद मिलेगी, दुकानें भी बंद मिलेंगी और लोग भी मिलते नहीं हैं। तो मतदान जो भी होना है वो आठ बजे से लेके बारह बजे के बीच होगा और फिर तीन बजे के बाद होगा। मैं जहां पर हूं, मेरे पीछे आप स्कूल देख सकते हैं। वैसे तो मतदान आठ बजे से है, एक भी आदमी पत्रकार और पुलिस के अलावा अभी कोई आदमी नहीं है।
बिल्कुल। और देख।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए news 24।